पानी बिल्कुल भी रुक नहीं रहा है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं जैसे डायरेक्टली थोड़ा स्प्रे करना है। दोस्तों कुछ दिन पहले ही मैंने फॉक्स केयर का DIY ceramic spray coating का वीडियो बनाया था। आपने अगर वो वीडियो देखे होंगे आपको पता होगा उस वीडियो में हमने दिखाया था, हमने सेरामिक स्प्रे कोटिंग और ग्राफिन स्प्रे कोटिंग फॉक्स केयर का दोनों को एक साथ ऑर्डर किया था। ceramic coating का वीडियो मैं बना चुका हूँ। आज के ये वीडियो है दोस्तों स्प्रे Graphene Coating के ऊपर। तो ये है दोस्तों स्प्रे Graphene Coating. और ग्राफिन अगर क्या है आपको पता नहीं है, मैं एकदम आसान भाषा में फिर बता देता हूँ, जो कि साइन एक्सप्रो ग्राफिन गार्ड के वीडियो में भी मैंने बताया था। ग्राफिन दोस्तों one of the hardest material है वर्ल्ड के अंदर। कंपनी क्लेम कर रहा है कार के पेंटेड सरफेस पर ये हाई ग्लॉस प्रोवाइड करता है सेरामिक स्प्रे कोटिंग की तरह ही, और साथ ही साथ पेंटेड सरफेस को हाइड्रोफोबिक बना देता है। और साथ ही साथ कंपनी ये भी क्लेम कर रहा है यूवी प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो आप अगर इस ग्राफिन स्प्रे कोटिंग को खरीदना चाहते हैं फॉक्स केयर का, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर इसका परचेज लिंक आपको मिल जाएगा। और ऊपर आई बटन यानी कार्ड पर आपको सेरामिक स्प्रे कोटिंग का जो वीडियो था फॉक्स केयर का, उसका लिंक मिल जाएगा। आप चाहे तो इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये रहा फॉक्स केयर कवच सीरीज Graphene Spray Guard का 200 ml का बॉटल। और इसके अलावा ये रहा दोस्तों एक माइक्रोफाइबर क्लॉथ। कोई भी ब्रांड का स्प्रे सेरामिक हो या फिर स्प्रे ग्राफिन हो, उसको डायरेक्ट सनलाइट पर आपको यूज़ नहीं करना है। सेरामिक स्प्रे कोटिंग में जैसे ट्रेडिशनल ceramic coating की तरह जितने भी स्टेप्स होता है सरफेस को प्रिपेयर करने के लिए वो फॉलो करना कंपलसरी नहीं है। ठीक वैसे ही ग्राफिन स्प्रे कोटिंग में भी दोस्तों ट्रेडिशनल Graphene Coating की तरह जितने भी स्टेप्स होता है सरफेस को प्रिपेयर करने के लिए, चाहे कंपाउंडिंग, पेंट करेक्शन वगैरह हो, उसको फॉलो करना कंपलसरी नहीं है। सेरामिक स्प्रे कोटिंग की तरह ही डीकॉन्टेमिनेशन जो प्रोसेस है, शैम्पू वॉश और क्ले जिसमें आता है, उसको फॉलो करेंगे, उसमें बेटर रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि कॉन्टेमिनेशन अगर पूरी तरीके से डिकॉन्टेमिनेट हो जाएगा तो चाहे ceramic coating हो, स्प्रे कोटिंग हो या फिर ग्राफिन स्प्रे कोटिंग हो, पेंट के क्लियर कोटिंग के साथ प्रॉपरली बॉन्डिंग होगा। तो बोनेट के राइट साइड के ये वाला पोर्शन में हम Foxcare Graphene Spray Guard को यूज़ करेंगे। आईपीए क्लीनिंग करके इसमें जो भी हाइड्रोफोबिक इफेक्ट वगैरह था, जो वैक्स रेसिड्यू वगैरह था, उसको पूरी तरीके से हमने रिमूव कर दिया है। अभी ये पूरा नॉन हाइड्रोफोबिक है। तो वो वाला चीज़ को सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर पानी डाल के आपको दिखा देते हैं। देखिए, देख लीजिए, अभी कोई भी हाइड्रोफोबिक इफेक्ट नहीं है इस सरफेस के ऊपर, देख सकते हैं। नॉर्मली जैसा पानी स्लोप के वजह से, बोनेट का स्लोप की वजह से रिपेल होता है, नीचे की तरफ जाता है, वैसा जा रहा है, कोई वाटर बीडिंग इफेक्ट नहीं है, देख सकते हैं। अभी फाइनल स्टेप में हम यूज़ करेंगे Graphene Spray Guard को। तो इसको भी दोस्तों Foxcare ceramic spray guard को यूज़ करने का जो तरीका था सेम तरीके से यूज़ करना है। पहले Graphene Spray Guard के साथ जो माइक्रोफाइबर क्लॉथ मिला है, माइक्रोफाइबर क्लॉथ के थोड़ा पोर्शन हम पानी में डिप करेंगे। पानी में डिप करने के बाद दोस्तों इस पानी को स्क्वीज कर लेना है। अभी दोस्तों Graphene Spray Guard को यूज़ करने से पहले हमेशा बॉटल को आपको अच्छे से सेक कर लेना है। माइक्रोफाइबर क्लॉथ के जो वेट वाला पोर्शन है इस पर डायरेक्टली थोड़ा स्प्रे करना है और डायरेक्ट सरफेस पर भी थोड़ा सा स्प्रे करना है। लेकिन यहाँ पर वीडियो के लिए मैं थोड़ा सा नज़दीक से कर रहा हूँ ताकि साइड में ना चले जाए। आप जब करेंगे थोड़ा सा दूर से करिएगा। माइक्रोफाइबर क्लॉथ की मदद से इसको हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली क्रॉस हैश पैटर्न में स्प्रेड करना है। अभी दोस्तों ड्राई वाला जो पोर्शन है इसकी मदद से हम इसको बफ कर देंगे, लेकिन आप चाहे तो दूसरा ड्राई माइक्रोफाइबर क्लॉथ भी यूज़ कर सकते हैं, प्रॉब्लम नहीं है। और ग्राफीन गार्ड को यूज़ करने के बाद मुझे लग रहा है दोस्तों इसके ऊपर में ऑब्वियसली एक लेयर जैसा कुछ आया है। अभी दोस्तों सबसे पहले मास्किंग टेप को हटाते हैं। दोस्तों बहुत ही मुश्किल से कैमरा के शटर स्पीड वगैरह को एडजस्ट करके यहाँ पर ग्राफीन कोटेड सरफेस पर जो साइन आया है उसको आपको दिखा रहा हूँ। और इस तरीके से दोस्तों डिफरेंस दिखाना कैमरा में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, लगभग इम्पॉसिबल है। अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में साइन आता है, पॉलिश वगैरह में जैसा होता है, उसको फिर भी दिखाना ईजी है दोस्तों, लेकिन Graphene Coating का साइन दोस्तों पॉलिश करने पर जैसा साइन आता है वैसा नहीं है। इसमें कुछ अलग तरीके का साइन मुझे दिख रहा है और ऐसा लग रहा है दोस्तों ग्राफीन कोटेड सरफेस पर एक लेयर टाइप आ चुका है और यही शायद ग्राफीन का लेयर होगा। लेकिन काफ़ी दोस्तों स्लिक हो चुका है सरफेस अगर अनकोटेड सरफेस के साथ कंपेयर किया जाए। Graphene Spray Guard के जो बॉटल है दोस्तों इसको रख के दिखाते हैं सबसे पहले अनकोटेड सरफेस पर, देख लीजिए।
अनकोटेड सरफेस पर दोस्तों कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों स्लिकनेस एकदम ना के बराबर है। स्पेशली वीडियो के पर्पज़ में आईपीए क्लीनिंग करने के बाद से ये वाला चीज़ देखने के लिए मिल रहा है। या फिर बोनेट का आगे वाला पोर्शन जो कि सबसे ज़्यादा स्लोप है, यहाँ पर भी अगर रखते हैं बॉटल को तो देखिए यहाँ पर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। लेकिन ग्राफीन कोटेड सरफेस पर अगर रखते हैं बॉटल को तो देख लीजिए, देख लीजिए कितना स्लिक हो चुका है दोस्तों सरफेस। इसी से आपको पता चल रहा होगा एकदम सुपर स्लिक स्मूथ हो चुका है दोस्तों सरफेस। देखिए, देख लीजिए अनकोटेड सरफेस पर देखिए, देख लीजिए, देखिए ऊपर का पानी अभी भी है, जबकि ये वाला पोर्शन में मतलब कोटेड सरफेस में पानी फटक से रिपेल हो गया। देख लीजिए फिर से, पहले यहाँ पर डाल के दिखाते, देखिए पानी बिल्कुल भी रुक नहीं रहा है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे बहुत ही सुपर हाइड्रोफोबिक बन चुका है दोस्तों coated surface. Graphene spray guard में भी दोस्तों हाइड्रोफोबिक इफेक्ट काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का देखने के लिए मिला। साइन के बारे में मैं कुछ ज़्यादा नहीं कहूँगा क्योंकि कैमरा दोस्तों साइन को उतना अच्छे से जज नहीं कर पा रहा था। साइन ठीक ठाक आया था दोस्तों, जो कि आप सामने से देखेंगे तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा। और ड्यूरेबिलिटी के बारे में वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, ड्यूरेबिलिटी कितना है आप यूज़ करते जाइए, अगर आप खरीदते हैं इसको लॉन्ग टाइम के बाद आपको पता चल जाएगा। तो मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।